हेलो बच्चों, आप देख रहे हैं takshashila और हम बात कर रहे थे how do organisms reproduce. तो अभी तक हमने सेक्सुअल असेक्सुअल reproduction के सारे पार्ट्स कंप्लीट कर लिए हैं, ठीक है। अभी तक अगर आपने वो लेक्चर्स नहीं देखे हैं तो एक बार देख लीजिए, तभी आपको आगे का पार्ट समझ में आएगा, ठीक है। तो आज हम देखेंगे sexual reproduction. तो असेक्सुअल reproduction में हमने देखा था कि एक ही पेरेंट जो है वो ऑफस्प्रिंग बना बनाने का प्रोसेस करता है, ठीक है, या फिर reproduction करता है। एक ही पेरेंट या फिर एक ही इंडिविजुअल अगले जनरेशन को बना देता है, ठीक है, चाहे वो fission हो, budding हो, हम्म, अ, फिर क्या था, रीजनरेशन हो, इस सब में हमने देखा था एक ही पेरेंट काम लेता है या फिर एक ही पेरेंट का यूज़ होता है। लेकिन sexual reproduction में दो इंडिविजुअल्स भाग लेते हैं नए जनरेशन को बनाने के लिए, ठीक है। Two individuals take part to create new generation, या फिर ऑफस्प्रिंग को बनाने के लिए दो इंडिविजुअल्स भाग लेते हैं। और इस प्रोसेस में हमें जेनेटिक मटेरियल का रिकॉम्बिनेशन भी देखने को मिलता है, मतलब जेनेटिक मटेरियल की मिक्सिंग भी देखने को मिलती है दोनों इंडिविजुअल्स के जेनेटिक मटेरियल की, ठीक है। तो इसे हम sexual reproduction कहेंगे। या पढ़ लीजिए पहला पॉइंट। फिर सेकंड पॉइंट देखिए, variations are important for survival of species. हमने देखा था कि variations का इंपॉर्टेंस क्या है, हुँ? अगर variations हो तो कैसे एक बदलते इन्वायरमेंट में भी एक स्पीसीज या फिर एक पॉपुलेशन सर्वाइव कर जाती है, ठीक है। और अगर variations ना हो तो बदलते इन्वायरमेंट में वो स्पीसीज सर्वाइव नहीं कर पाती है और वो एक्सटिंक्ट हो जाती है उस जगह पे से, ठीक है। तो ये हमने देखा था variations के बारे में। अब हम देख रहे हैं कि sexual reproduction में जो है ज़्यादा variations हमें देखने को मिलते हैं, मतलब यहाँ variations ज़्यादा होते हैं और इसी वजह से sexual reproduction ज़्यादा फेवर्ड या फिर ज़्यादा एडवांस टेक्निक है reproduction की बजाय कि असेक्सुअल reproduction में। असेक्सुअल reproduction में हमें खाली वेरिएशन देखने को नहीं मिलता है, वो जो ऑफस्प्रिंग होते हैं वो कार्बन कॉपी होते हैं या फिर क्लोन्स होते हैं अपने पेरेंट्स की, क्योंकि उनमें जेनेटिक रिकॉम्बिनेशन नहीं होता है या फिर किसी भी ज़रिए से जो जीन्स हैं या फिर जो डीएनए है वो मिक्स नहीं होता है दो इंडिविजुअल्स का, और इसकी वजह से जो ऑफस्प्रिंग होते हैं वो बिल्कुल सेम होते हैं अपने पेरेंट्स से। लेकिन sexual reproduction में क्योंकि दो इंडिविजुअल्स पार्ट लेते हैं और उनके जो डीएनए है या फिर जेनेटिक मटेरियल है वो कंबाइन करता है, रिकॉम्बिनेशन करता है, और इसकी वजह से हमें नया जो इंडिविजुअल है उसमें ज़्यादा वेरिएशन देखने को मिलते हैं, ठीक है। और हमें ये भी पता है कि वेरिएशन कहाँ से आते हैं, जब डीएनए अपने आप को रिप्लिकेट करता है या फिर डीएनए अपनी कॉपी बनाता है, तब जो डीएनए है उस प्रोसेस में कभी कभार थोड़ी बहुत गलतियाँ कर देता है और इसी वजह से वो गलतियाँ variations की फॉर्म में हमें देखने को मिलती हैं। ठीक है, इतना हमें पता है। तो ये था आपका पहला स्लाइड। हमने इसमें क्या देखा, sexual reproduction में दो इंडिविजुअल भाग लेते हैं और इसमें रिकॉम्बिनेशन ऑफ जेनेटिक मटेरियल होता है। ठीक है, और इसके कारण बहुत सारे variations फॉर्म होते हैं और variations बहुत इंपॉर्टेंट है स्पीसीज के सर्वाइव सर्वाइवल के लिए, और इसी वजह से sexual reproduction ज़्यादा फेवर्ड है या फिर ज़्यादा एडवांस है क्योंकि इसमें हमें ज़्यादा वेरिएशन देखने को मिलते हैं। ठीक है, अब हमें एक बात पता रहनी चाहिए कि समझिए ये सेल है, हम्म, तो इस सेल के अंदर जो डीएनए है उसका अमाउंट फिक्स है, हम्म, मतलब इतना ही डीएनए एक सेल के अंदर रहेगा और वो एक स्पीसीज के लिए वो अमाउंट फिक्स है। ठीक है, तो हम क्योंकि यूकैरियोटिक ऑर्गेनिजम्स हैं, ठीक है, तो हमारा डीएनए जो है वो सेल में बिखरा हुआ नहीं रहता है, स्कैटर्ड नहीं रहता है सेल में। ठीक है, जो प्रोकैरियोटिक ऑर्गेनिजम्स हैं उनका डीएनए जो है बहुत हद तक बिखरा होता है सेल के अंदर, लेकिन हमारा डीएनए अच्छे से न्यूक्लियस के अंदर प्रोटेक्टेड रहता है और क्रोमोसोम्स के फॉर्म में रहता है। ठीक है, डीएनए ऐसे रेशो की फॉर्म में नहीं रहता है, ऐसे नहीं रहता है, डीएनए क्रोमोसोम्स की फॉर्म में रहता है। ठीक है, ऐसे रहता है डीएनए, ठीक है, ऐसे रहता है डीएनए। ओके, तो क्रोमोसोम्स की फॉर्म में रहता है। अब डीएनए का अमाउंट फिक्स है तो क्रोमोसोम का नंबर भी फिक्स होगा एक सेल के अंदर। ठीक है, तो एक स्पीसीज के अंदर क्रोमोसोम का नंबर भी फिक्स होता है। समझ लीजिए कोई बटरफ्लाई की स्पीसीज है तो उस स्पीसीज में हर एक इंडिविजुअल के अंदर सेम नंबर ऑफ क्रोमोसोम होंगे। ठीक है, अगर समझिए फॉर एग्जांपल एक बटरफ्लाई है और उसके अंदर थर्टीन क्रोमोसोम्स हैं, तो उस बटरफ्लाई के स्पीसीज के हर एक बटरफ्लाई के अंदर, ठीक है, उस स्पीसीज के हर एक बटरफ्लाई के अंदर थर्टीन पेयर ऑफ क्रोमोसोम ही होंगे और उनके हर एक सेल में थर्टीन पेयर ऑफ क्रोमोसोम होंगे। ओके, सिवाय गैमेट्स के। गैमेट्स क्या है मैं बताऊंगा आगे, लेकिन अब याद रखिए कि हर एक सेल में उस इंडिवि उस स्पीसीज के, एक स्पीसीज के हर एक इंडिविजुअल के हर एक सेल के अंदर सेम नंबर ऑफ क्रोमोसोम रहते हैं। मतलब अगर इंसान है तो हर एक इंसान के अंदर 46 क्रोमोसोम्स हैं। ठीक है, हर एक दुनिया में कोई भी इंसान हो तो उसके हर एक सेल के अंदर 46 क्रोमोसोम्स ही है। ओके, और एक क्रोमोसोम्स पेयर की फॉर्म में रहते हैं। ठीक है, तो मतलब ऐसे ऐसे अकेले अकेले नहीं रहते क्रोमोसोम, दो क्रोमोसोम एक पेयर बनाते हैं। ठीक है, तो ये ऐसे रहते हैं, देखिए ये क्रोमोसोम हुआ, ये क्रोमोसोम हुआ, तो ये पेयर की फॉर्म में रहते हैं, ऐसे जुड़े हुए रहते हैं। ये पेयर के फॉर्म में क्यों रहते हैं ये भी मैं आपको शॉर्ट में बता दूंगा आगे, लेकिन अभी याद रखिए कि क्रोमोसोम पेयर के फॉर्म में रहते हैं और डीएनए जो है क्रोमोसोम के फॉर्म में रहता है और क्रोमोसोम पेयर के फॉर्म में रहते हैं, और नंबर ऑफ क्रोमोसोम एक स्पीसीज के लिए सेम रहता है।
तो अब हम कह रहे हैं कि जो जेनेटिक मटेरियल है दो दो इंडिविजुअल का वो कंबाइन करेगा, ठीक है। जेनेटिक मटेरियल है दो इंडिविजुअल का, वो कंबाइन करेगा sexual reproduction में ऑफस्प्रिंग बनाने के लिए। ऑफस्प्रिंग बनाने के लिए जो जेनेटिक मटेरियल है वो कंबाइन करेगा दो इंडिविजुअल्स का। ओके, तो हमें ये याद रखना है कि अगर स्पीसीज में क्रोमोसोम का नंबर सेम है तो जो नया ये बनेगा ऑफस्प्रिंग, तो उसमें क्रोमोसोम का नंबर ज़्यादा हो जाएगा अगर ऐसे reproduction हो तो। मतलब समझिए ये एक सेल है, इसके अंदर इंसान का सेल है, इसके अंदर 43 क्रोमोसोम है, ठीक है, ये सेल है, और ये दूसरा सेल है या फिर दूसरा गैमेट है, गैमेट मतलब रिप्रोडक्टिव सेल, ठीक है, इसमें भी 43 क्रोमोसोम है। और अगर ये दोनों कंबाइन कर जाए तो जो नया सेल बनेगा या फिर नया ऑफस्प्रिंग बनेगा उसके अंदर तो थ्री प्लस थ्री सिक्स और ये क्या हो जाएगा इधर, सॉरी फोर्टी सिक्स पेयर रहता है, फोर्टी सिक्स क्रोमोसोम रहते हैं इंसानों में, ओके, फोर्टी सिक्स रहते हैं। तो क्या हो जाएगा इधर, twelve and this ninety two, ninety two chromosomes हो जाएंगे नए नए सेल में या फिर नए ऑर्गन, नए ऑफस्प्रिंग में। तो ऐसा तो होता नहीं है, हर एक इंसान के अंदर सेम ही रहता है, तो कै, तो कैसे होता होगा reproduction सेक्सुअल? तो हमने पढ़ा है कि जो कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिजम्स हैं उनके अंदर हर एक काम को करने के लिए स्पेशलाइज्ड सेल्स होते हैं, डिफ्रेंशिएटेड सेल्स होते हैं या फिर जिन्हें हम स्पेशलाइज्ड सेल कहते हैं, वो होते हैं हर एक काम को करने के लिए। जैसे कि किडनी के फंक्शन को परफॉर्म करने के लिए नेफ्रॉन्स होते हैं, ब्रेन के फंक्शन को परफॉर्म करने के लिए न्यूरॉन्स होते हैं, ठीक है, लिवर के फंक्शन को परफॉर्म करने के लिए हेपेटोसाइट्स होते हैं। ये अलग अलग सेल्स के नाम हैं जो स्पेशलाइज्ड हैं उस ऑर्गन के फंक्शन को परफॉर्म करने के लिए। तो वैसे ही reproduction को करने के लिए हमारे पास स्पेशलाइज्ड सेल्स होते हैं जिन्हें हम गैमेट्स कहते हैं, ठीक है। तो हम आगे देखेंगे गैमेट्स क्या है। पहले ये देख लीजिए, ये देखिए डीएनए है, तो डीएनए ऐसे क्रोमोसोम की फॉर्म में रहता है। ओके, आपको ये सब नाम याद नहीं करने हैं, खाली याद रखिए क्रोमोसोम के फॉर्म में होता है। देखिए तो यहाँ वही लिखा है कि हर एक काम को करने के लिए हमारे पास स्पेशलाइज्ड सेल है, तो reproduction को करने के लिए क्यों नहीं होंगे भाई? reproduction को करने के लिए भी हमारे पास स्पेशलाइज्ड सेल है जिन्हें हम गैमेट्स कहते हैं, ठीक है। अब गैमेट्स की एक खास बात है कि गैमेट्स में नंबर ऑफ क्रोमोसोम हाफ होते हैं। मतलब समझिए ये कोई ब्रेन का सेल है ह्यूमन का, तो इसमें 46 क्रोमोसोम्स हैं, ठीक है। ये कोई लिवर का सेल है तो इसमें भी 46 क्रोमोसोम है, लेकिन जो हमारा गैमेट है, गैमेट के अंदर क्या होगा, हाफ नंबर ऑफ क्रोमोसोम होगा, मतलब 23 क्रोमोसोम है इसमें खाली, ठीक है, 23 क्रोमोसोम है। तो अब ये कर समझिए ये मेल है हमारे पास, मेल है, ठीक है, दो इंडिविजुअल भाग लेंगे sexual reproduction में, इसके लिए मैं आपको समझा रहा हूँ कि ये मेल है और इसके इसके गैमेट्स हैं, इसके गैमेट्स क्या होंगे? स्पर्म। तो स्पर्म के अंदर twenty three pairs, twenty three chromosome होंगे, ठीक है। और ये फीमेल है तो फीमेल क्या प्रोड्यूस करेगी? ओवम, ओवम या फिर एग। तो इस एग में भी क्या होगा? 23 क्रोमोसोम होंगे, 23 क्रोमोसोम होंगे। अब जब ये दोनों कंबाइन करेंगे, ठीक है, ये दोनों कंबाइन करेंगे तो नया जो सेल फॉर्म होगा, जिसे हम जाइगोट कहेंगे, ठीक है, नया जो बेबी का पहला सेल फॉर्म होगा उसके अंदर कितने हो जाएंगे क्रोमोसोम? वापस से 46, ठीक है, 23 प्लस 23 क्या हो जाएंगे? 46। मतलब नए जो ऑफस्प्रिंग होगा उसके अंदर वापस से 46 क्रोमोसोम हो जाएंगे, मतलब इक्वल नंबर ऑफ क्रोमोसोम हो जाएंगे। जितने क्रोमोसोम उसके पेरेंट्स के अंदर थे, 46 क्रोमोसोम थे हर एक सेल के अंदर, वैसे ही अभी नए बेबी के सेल में भी हर एक सेल के अंदर 46 क्रोमोसोम होंगे। कैसे हुआ ये? क्योंकि हमारे पास स्पेशलाइज्ड सेल है reproduction के लिए, जिन्हें हम गैमेट्स कहते हैं, और जिनके पास हाफ नंबर ऑफ क्रोमोसोम होते हैं, हाफ नंबर ऑफ। तो ये हाफ नंबर कैसे हो जाता है इनके पास क्रोमोसोम का? तो एक डिवीजन करते हैं। सादा सेल कैसे डिवाइड कर, डिवाइड करता है, समझिए 46 इसके पास है, तो सादा सेल क्या करेगा, कोई भी नॉर्मल सेल, वो नया जो सेल बनाएगा दो, तो दोनों सेल के अंदर क्या हो जाएंगे, 46 क्रोमोसोम हो जाएंगे, 46, ठीक है। लेकिन गैमेट्स जब डिवाइड करते हैं तो वो रिडक्शन डिवीजन करते हैं। रिडक्शन डिवीजन करते हैं मतलब समझिए ये कोई सेल है, गैमेट बनाने वाला सेल, तो इसके अंदर 46 क्रोमोसोम है, तो जो नया सेल बनेगा इससे, तो इसके अंदर दोनों सेल के अंदर 23 23, मतलब हाफ हाफ डीएनए या फिर हाफ हाफ क्रोमोसोम दोनों सेल के अंदर जाता है। तो इसीलिए हमें, हम इसे रिडक्शन डिवीजन कहते हैं। और इसका नाम क्या है? मियोसिस। इसका नाम क्या है? मियोसिस। तो सेक्सुअली रिप्रोड्यूसिंग ऑर्गेनिजम्स गैमेट्स प्रोड्यूस करते हैं जो कि रिप्रोडक्टिव सेल्स हैं, और ये सेल्स कैसे प्रोड्यूस करते हैं? मियोसिस से, जो कि रिडक्शन डिवीजन है, और इसके कारण गैमेट में खाली आधा नंबर ऑफ क्रोमोसोम जाता है, ठीक है। वही लिखा है आपके हाफ नंबर ऑफ क्रोमोसोम। और जो जाइगोट वापस से फॉर्म होगा यूनियन से, यून, जो यूनाइट करेंगे मेल और फीमेल गैमेट, और जो क्रोमोसोम फॉर्म, फॉर्म होगा, सॉरी जो जाइगोट फॉर्म होगा उसमें वापस से पेरेंट के इतने ही क्रोमो-, क्रोमोसोम्स होंगे, मतलब 46 क्रोमोसोम होंगे, ठीक है। ये ह्यूमंस के बारे में हम बात करें। और इस प्रोसेस में, ठीक है, तो इस प्रोसेस में क्या हो जाएगा, आधा जो जेनेटिक मटेरियल है वो फादर से आ जाएगा, आधा जेनेटिक मटेरियल मदर से आएगा, और इसकी वजह से जो नया सेल है उसके अंदर दोनों के जेनेटिक मटेरियल्स रहेंगे, मतलब जो दोनों के जेनेटिक मटेरियल्स मिक्स होंगे और variations पैदा होंगे, इसकी वजह से variations होते हैं sexual reproduction में, ठीक है, ओके। अब देखिए, इन सिंपल ऑर्गेनिजम्स, इन गैमेट्स को जर्म सेल्स भी कहा जाता है, okay. In simple organisms germ cells are similar, but in complex organisms even the germ cells are specialised. मतलब जो स्मॉल ऑर्गेनिजम्स है जैसे कि क्लैडोफोरा वगैरह, उनके अंदर मेल और फीमेल गैमेट में हमें कोई फ़र्क देखने को नहीं मिलता है, दोनों देखने में सिमिलर, काम करने में भी सिमिलर होते हैं। लेकिन जो कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिज्म है ह्यूमंस की तरह, उनके गैमेट्स में क्या होता है, हमें फ़र्क देखने को मिलता है। मतलब जो मोटाइल गैमेट होता है, चलने फिरने वाला गैमेट और छोटा गैमेट जो रहता है उसे हम मेल गैमेट कहते हैं। मेल गैमेट क्या रहता है, साइज में छोटा रहता है और चलने फिरने वाला रहता है, एक जगह से दूसरी जगह जा सकता है। लेकिन फीमेल गैमेट्स जो रहते हैं वो लार्ज होते हैं और फूड को स्टोर करते हैं। ठीक है, तो हमें ये दोनों गैमेट के स्ट्रक्चर में डिफरेंस देखने को मिलता है कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिज्म में, और उनके काम करने के तरीके में भी डिफरेंस देखने को मिलता है। और जो कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिज्म होते हैं उनके बॉडीज़ में भी डिफरेंस देखने को मिलता है। मतलब हमें जो मेल गैमेट्स प्रोड्यूस कर रहा है मेल, उसके बॉडी में भी डिफरेंस देखने को मिलेगा, उसके सेक्स ऑर्गन्स अलग होंगे। जो फीमेल गैमेट प्रोड्यूस कर रही है फीमेल, उसके बॉडी में भी डिफरेंस होगा और उसके सेक्स ऑर्गन्स भी अलग होंगे। ठीक है, रिप्रोडक्टिव पार्ट उसका भी अलग होगा। तो जो कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिज्म है उनमें उनके इंडिविजुअल्स में भी हमें डिफरेंस देखने को मिलता है। ठीक है, तो आप ये देख सकते हैं, ये मैंने ट्वेल्थ क्लास का इमेज लिया है, तो आप पढ़ेंगे इसको आगे जाके आने वाले क्लासेस में। तो आप यहाँ देख सकते हैं, देखिए आइसोगैमेट्स ऑफ क्लैडोफोरा, ये जो है सिंपल ऑर्गेनिज्म है, तो इसके गैमेट्स दोनों सिमिलर हैं। फिर हेटेरोगैमेट्स ऑफ फ्यूकस, ये थोड़ा डेवलप्ड ऑर्गेनिज्म है, तो आप देख सकते हैं कि ये जो फीमेल गैमेट है ये बड़ी है और ये मेल गैमेट छोटा है। और ये ह्यूमंस के हेटेरोगैमेट्स ऑफ होमोसेपियंस ह्यूमंस। ठीक है, तो ये फीमेल गैमेट है एक, जिसे हम कहते हैं ओवम कहते हैं। ये देखिए बहुत सारा फूड स्टोर्ड है यहाँ, जेनेटिक मटेरियल है, और ये मेल गैमेट है जिसे हम स्पर्म कहते हैं। ठीक है, तो आज के लेक्चर में हमने देखा reproduction क्या है, sexual reproduction क्या है, इसके बारे में हमने बहुत बेसिक बेसिक बातें जानी। आपको समझ में आया होगा, मैं आशा करता हूँ कि आपको समझ में आया है कि क्या मैंने समझाया है आपको इस वीडियो में। ठीक है, अगर कोई डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं, मैं वापस से समझा दूंगा, क्योंकि ये थोड़ा सा ट्रिकी पार्ट है और आगे आने वाले बहुत ईजी हैं, वापस से फिर बहुत सिंपल हो जाएगा। लेकिन क्योंकि ये इंट्रोडक्टिव पार्ट है, इंट्रोडक्टरी पार्ट है sexual reproduction का, इसके लिए थोड़ा सा ट्रिकी है। ओके, तो जम के पढ़ाई कीजिए और चीज़ों को जानते रहिए। ठीक है, तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। तब तक के लिए वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को लाइक कर दें, सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन दबा दें ताकि आपको आगे आने वाली वीडियोस के लिए नोटिफिकेशन मिलती रहे। ठीक है, तो बाय बाय।